स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे उत्पत्ति के आधार पर जो संसाधन होते हैं उनके कितने प्रकार होते हैं। तो उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, पहला है अजैव संसाधन और दूसरा है जैव संसाधन। मैंने कल भी बताया था, अजैव संसाधन वैसे संसाधन को कहते हैं जो निर्जीव हैं, जैसे कि हो गया पलंग हो गया, बेड हो गया, गाड़ी हो गया, घर हो गया, छाता हो गया, ये सब अजैव संसाधन है, मतलब ये संसाधन जिनमें प्राण नहीं है। और दूसरा है जैव संसाधन। जैव संसाधन में सभी आ जाएंगे, जैसे कि हम लोग साग फल फूल खाते हैं या फिर पेड़ हो गए, आदमी, जानवर, पंछी, ये सब सभी जो आएंगे ये जैव संसाधन में आएंगे। देखिए, अजैव संसाधन निर्जीव मृदा, चट्टान, हवा, जल आदि, जबकि जैव संसाधन सजीव पौधे, जंतु और मानव होते हैं। फिर आगे देखिए, हम लोग ग देखेंगे उपयोग के आधार पर। उपयोग के आधार पर जो संसाधन होते हैं उनको तीन भागों में बांटा गया है। पहला उनमें से है नवीकरणीय संसाधन, दूसरा है अनवीकरणीय संसाधन और तीसरा है चक्रीय संसाधन। नवीकरणीय संसाधन मतलब जिसका हम बार बार प्रयोग कर सकते हैं। फिर देखिए, अनवीकरणीय संसाधन मतलब जिसका हम एक बार प्रयोग कर लिए तो वह ख़त्म हो जाएगा, जैसे कि हम लोग खाना खा लिए तो खाना ख़त्म हो गया, जबकि जो हवा है हम उसको बार बार सांस लेते हैं वो ख़त्म ही नहीं होता है। तो हवा जो हो जाएगा वो नवीकरणीय संसाधन हो जाएगा और जो खाना हम लोग खा रहे हैं वो अनवीकरणीय संसाधन हो जाएगा क्योंकि वह ख़त्म हो जाता है। फिर अगला है चक्रीय संसाधन। चक्रीय संसाधन वैसे संसाधन को कहते हैं जिनका हम पुनः उपयोग कर सकते हैं, मतलब एक बार उपयोग करके उसका दोबारा उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि गाड़ी, गाड़ी हुआ, गाड़ी को हम लोग चक्रीय संसाधन बोल सकते हैं, या फिर साइकिल को एक बार उसका यूज किए फिर बार बार हमेशा उसका यूज करते रहेंगे। तो अगर लेकिन उसमें जो पेट्रोल है, पेट्रोल डालेंगे तो पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, इसलिए वह अनवीकरणीय संसाधन होगा। चक्रीय संसाधन में जल को हम लोग बोल सकते हैं, जल का हम यूज करते हैं फिर वह वाष्प के रूप में बन जाता है, फिर वह ऊपर आसमान में जाता है और फिर वर्षा होती है, फिर हम जो वर्षा का जल होता है उसका उपयोग पुनः करते हैं। देखिए, नवीकरणीय संसाधन वैसे संसाधन नवीकरणीय संसाधन कहले कहलाते हैं जिनका शीघ्रता से नवीकरण हो जाता है, अर्थात उनका दोबारा उपयोग किया जाता है। इनमें से कुछ असीमित है और उन पर मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता। जल, मृदा और वन जैसे नवीकरणीय संसाधनों का लापरवाही से उपयोग किया गया उन उपयोग उनके भंडार को प्रभावित कर सकता है। जल असीमित नवीकरणीय संसाधन प्रतीत होता है, फिर भी जल की कमी और प्रकृति जल स्रोतों का सूखना आज विश्व के बहुत से भागों में एक बड़ी समस्या है। तो देखिए, नवीकरणीय संसाधन वैसे संसाधन जिनका नवीकरण आसानी से हो जाता है, पुनः हो जाता है और उसका उपयोग हम लोग दोबारा कर सकते हैं। जैसे कि हो गया सौर ऊर्जा, मतलब उसका प्रयोग हम आज कर रहे हैं, आज अगर ठंडा लग रहा है तो गए धूप सेका लिए, उसके बाद कल भी ठंडा लगेगा तो कल भी जाएंगे धूप सेका लेंगे, तो उसका प्रयोग हम रोज़ रोज़ कर सकते हैं, क्योंकि हर दिन सूर्योदय होता है और हर दिन सूर्यास्त होता है। मतलब हम लोग जो सन का लाइट है उसका हर दिन उपयोग करते हैं, खास करके देखने के लिए और लाइटिंग के लिए। फिर है पवन ऊर्जा। पवन ऊर्जा का आजकल प्रयोग किया जा रहा है, जिससे विद्युत बनाया जाता है, बड़े बड़े टरबाइन घुमाए जाते हैं पवन द्वारा, मतलब जो बहती हवा है उसको पवन कहते हैं, और जब हवा बहती है तो टरबाइन घूमते हैं जिससे बिजली बनता है। और पहले के ज़माने में हवा का ही प्रयोग किया जाता था जहाज़ को आगे ढकेलने में। उसी प्रकार जल, मृदा और वन भी नवीकरणीय संसाधन है, परंतु हमको ऐसा लगता है कि जल कभी ख़त्म ही नहीं होगा, परंतु आज विश्व में ऐसा हालत है कि देखिएगा वर्षा के कारण जो है वो खेती हो ही नहीं रहा है, सब तरफ सूखा ही सूखा है। नदी तालाब मतलब गर्मी आने से पहले ही सूख जाते हैं। तो हम लोग को बस ऐसा लगता है कि जो ये हवा है, जल है, मृदा है या फिर जंगल है, ये सब असीमित नवीकरणीय संसाधन है, और ये नवीकरणीय संसाधन है और असीमित भी है, परंतु इनका उपयोग इतना किया जा रहा है कि ये खत्म होने की कगार पर पहुंच जा रहे हैं। फिर देखिए दूसरा है अनवीकरणीय संसाधन। वैसे संसाधन अनवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं जिनके भंडार सीमित हैं। एक बार समाप्त होने के बाद उनके नवीकरण होने में लाखों वर्ष लग सकते हैं। यह अवधि मानव जीवन की अवधि से बहुत अधिक है। पेट्रोलियम, कोयला और प्राकृतिक गैस इसके उदाहरण हैं। देखिए हम लोग का दूसरा है अनवीकरणीय संसाधन, मतलब वैसे संसाधन जिनके भंडार जो है सीमित है। अगर उसको हम लोग एक बार यूज कर लिए तो अगर उसको दोबारा बनना है तो उसके लिए एकदम लाखों करोड़ों साल लगेगा, मतलब वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग को उसको बनने के लिए फिर से जो है लाख साल इंतज़ार करना पड़ेगा, और उतना साल कोई आदमी ज़िंदा रह नहीं सकता है। मतलब जो उस सामान को बनने की जो पूरा टाइम है वह मनुष्य के जीवन से कितना ना कितना गुना बहुत ही अधिक है। एग्जाम्पल के लिए देख सकते हैं पेट्रोलियम, कोयला, प्राकृतिक गैस। मतलब जो कोयला है वह बहुत साल पहले जो पेड़ पौधा हो गया, जीव जंतु हो गए या फिर मानव हो गए, वे सब ज़मीन में धंस गए और वहाँ के दाब और ताप से कोयला में परिवर्तित हो गए, और यह सब प्रक्रिया होने में कितने लाख साल लग गए हैं और ख़त्म होने में कुछ ही सेकंड लगता है। फिर देखिए अगला है तीसरा चक्रीय संसाधन। कुछ संसाधन ऐसे होते हैं जिसका उपयोग बार बार किया जाता है, चक्रीय संसाधन कहलाते हैं, जैसे कि जल।
मतलब चक्रीय संसाधन वैसे संसाधन को कहते हैं जिसका प्रयोग हम बार बार कर सकते हैं। जैसे कि हो गया जल, जल का प्रयोग हम एक बार किए, उसके बाद वो वाष्प बना, ऊपर से बादल बना, फिर वापस आया वर्षा के रूप में, फिर से हम उसको उपयोग में लाए। तो एक प्रकार से यह चक्र का निर्माण करता है, इसलिए इनको जो है चक्रीय संसाधन बोलते हैं। फिर देखिए अगला घ है, घ में हम लोग देखेंगे वितरण के आधार पर जो संसाधन होते हैं उनके कितने प्रकार होते हैं। तो वितरण के आधार पर जो संसाधन होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, सर्वव्यापक संसाधन और दूसरा है स्थानिक संसाधन। देखिए जो संसाधन सभी जगह पाए जाते हैं जैसे वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, सर्वव्यापक संसाधन होते हैं। मतलब ऐसा संसाधन जो हर जगह मिलता है, हर जगह, जैसे कि ज़मीन हर जगह मिल जाता है, हवा हर जगह मिल जाता है, पानी लगभग हर जगह नहीं परंतु वह मिल जाता है, जंगल को भी आप बोल सकते हैं हर जगह मिल जाता है। परंतु अब ऐसा हो रहा है कि जंगल को इतनी बुरी तरीके से काटा गया है कि हर जगह जंगल भी नहीं मिलता। पहले पानी भी हर जगह मिलता था, परंतु अब इतना अधिक इसका उपयोग किया गया है कि अब हर जगह सूखा ही सूखा देखने को मिलता है। तो अभी जो वर्तमान में सर्वव्यापक संसाधन है उसमें हम लोग या तो वायु को ले सकते हैं या तो मिट्टी को ले सकते हैं, क्योंकि वन भी सर्वव्यापक संसाधन भी है, परंतु इसका उपयोग इतना किया जा रहा है कि आजकल हम लोग दूर दूर तक देखते हैं तो जंगल नहीं दिखता है। फिर देखिए दूसरा है वैसे संसाधन जो निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं, स्थानिक संसाधन कहलाते हैं, जैसे लोहा, अयस्क, तांबा। मतलब वैसा स्थान जो निश्चित स्थान पर है, जैसे कि अगर हम लोग खेती किए हैं तो वह एक निश्चित स्थान पर है तो उसको हम लोग बोलेंगे स्थानिक संसाधन। जैसे कि सेब, अगर सेब जो होता है वह बर्फीले इलाकों में होता है तो जम्मू कश्मीर में सेब हो रहा, सेब जो हो रहा है वह उग रहा है, तो वह हो गया स्थानिक संसाधन। जैसे कि जो टाइगर है वे मतलब अगर बंगाल के टाइगर है तो वे बंगाल में केवल पाए जाते हैं, उसको बंगाल टाइगर कहा जाता है, तो वे वहाँ के स्थानिक संसाधन हो गए। जैसे कि पांडा, पांडा अधिकतर बर्फीले प्रदेश में पाया जाता है तो वह वहाँ का संसाधन हो गया। इसके साथ साथ देखिएगा कोयला, कोयला हो गया कि एक जो एक एकड़ या फिर सौ एकड़ तक फैला हुआ है तो वह उतना ही दूर तक है, उससे ज़्यादा नहीं है। तो ये सब जो हो गए ये स्थानिक संसाधन कहलाएंगे, जो कि स्थान पर डिपेंड करता है और कितनी मात्रा में है उस पर डिपेंड करता है, जगह जगह पर है और वह पूरे सब तरफ फैला नहीं है। जैसे कि हवा जो है वह पूरी धरती पर फैला हुआ है या फिर ज़मीन पूरी धरती पर फैला हुआ है, पानी भी पूरा धरती पर ही फैला हुआ है, परंतु अब सूखा देखने को मिलता है। आगे देखिए फिर है आगे प्राकृतिक पर, पृथ्वी पर प्राकृतिक संसाधनों के वितरण में विभिन्नता पाई जाती है। यह भिन्नता भूभाग, जलवायु और ऊंचाई जैसे अनेक भौतिक कारणों पर निर्भर करती है। तो जो पृथ्वी है, पृथ्वी को अगर हम एक संसाधन के रूप में देखें तो जगह जगह पर हम लोग भिन्नता पाएंगे। जैसे कि आप लोग देखिएगा कहीं पर रेगिस्तान है तो कहीं पर बर्फ़ है, कहीं पर पहाड़ है तो कहीं पर मैदान है, कहीं पर नदी है तो कहीं पर एकदम सूखा है। तो इस प्रकार से भिन्न भिन्न जगह पर भिन्न भिन्न है।
कहीं पर एकदम हरा भरा पेड़ दिख रहा है तो कहीं पर पेड़ ही नहीं दिखेगा। तो धरती का जो हर भाग है उसको ऊंचाई हो गया या फिर जलवायु हो गया या फिर और भी भौतिक कारण हो गया, उसके आधार पर अलग अलग दिखता है। आप लोग देखे भी, भी होंगे, आप लोग आजकल जहाँ होंगे वहाँ देखिएगा सब तरफ घर ही घर दिखता है, और कहीं आप लोग घूमने जाइएगा देखिएगा सब तरफ पहाड़ पहाड़ दिखता है। मतलब जगह पर डिपेंड करता है, जलवायु पर डिपेंड करता है, ऊंचाई पर डिपेंड करता है कि जो धरती जो संसाधन है उसका जो भौतिक स्वरूप है वो कैसा होगा। देखिए यहाँ पर फोटो में आप लोग देख सकते हैं मानव निर्मित सड़क, ये अलकतरा से बना हुआ सड़क है। फिर देखिए मानव निर्मित रेल पटरी, पटरी पर चल रहा है रेल, इंजन से चलने वाला रेल है। फिर देखिए आगे हम लोग देखेंगे मानव निर्मित संसाधन, मतलब मानव निर्मित संसाधन को क्या होते हैं, किनको मानव निर्मित संसाधन कहते हैं। जब प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप बदल दिया जाता है तथा उनके प्रयोग अन्य वस्तुओं को बनाने में किया जाता है तो नई निर्मित वस्तुएं मानव निर्मित संसाधन कहलाती है। मानव निर्मित संसाधनों में नई वस्तुओं को बनाने के लिए प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है। लौह अयस्क एक प्राकृतिक संसाधन है, इससे लोहा का निष्कर्षण कर मशीन, औजार, वाहन इत्यादि बनाए जाते हैं। ये मानव निर्मित संसाधन है। इसके अलावा प्रौद्योगिकी भी एक मानव निर्मित संसाधन है। तो मानव निर्मित संसाधन हम लोग वैसे संसाधन को बोलते हैं जिनका प्रयोग सीधे तौर पे हम लोग नहीं कर सकते, तो उसमें कुछ उसको कुछ आकार दे दिया, जैसे कि गाड़ी बनाना है। अब लोहा का तो हम लोग प्रयोग गाड़ी चलाने के रूप में नहीं कर सकते हैं, तो लोहा से हम लोग क्या बनाए, लोहा से हम लोग बनाए गाड़ी, तो जो गाड़ी हो गया वह मानव निर्मित संसाधन हो गया, जबकि जो लोहा है वो प्राकृतिक संसाधन है। उसी प्रकार देखिए हम लोग जो गन्ना होता है, गन्ना हो गया प्राकृतिक संसाधन, लेकिन अगर उससे हम लोग चीनी बनाएंगे तो वह मानव निर्मित संसाधन हो गया, क्योंकि चीनी बनाने के लिए हम लोग को क्या मशीन की आवश्यकता पड़ी है, उद्योग की आवश्यकता पड़ी है, गर्मी, हीट, इसी प्रकार फिर उसको क्रश करने के लिए मशीन चाहिए। उसी प्रकार अगर लोहा से गाड़ी बना रहे हैं तो लोहा को पिघलाना, फिर उसको ठोकना, उसका आकार देना, गाड़ी के आकार, फिर उसका पहिया, इंजन सब बनाना, तो एक प्रकार से हम लोग को उद्योग की आवश्यकता होती है इनको उपयोग में उपयोग में लाने के लिए, बनाने में जो भी होता है। उसके बाद देखिए अगर इससे जो लोहा का निष्कर्षण हम लोग करते हैं, उससे हम लोग मशीन बनाते हैं, औजार बनाते हैं, वाहन बनाते हैं, तो ये जो सब है मानव निर्मित संसाधन है। और इसके साथ साथ जो उद्योग है उसको भी तो मानव ही ना बनाया है, पहले से तो वो था नहीं, जैसे कि लोहा ज़मीन में पहले से है तो उसको हम लोग प्राकृतिक बोलते हैं, तो ये घर तो पहले से था नहीं, तो ये घर जो हम लोग बनाए हैं तो ये मानव निर्मित हो गया। तो जो भी वस्तुएं हैं जो मानव बनाते हैं उन्हें हम लोग मानव निर्मित वस्तुएं कहते हैं। फिर देखिए आगे है मानव संसाधन। मानव एक संसाधन है, आप लोग को पता है, हम लोग पढ़े हैं संसाधन के तीन प्रकार होते हैं, प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन और तीसरा में है मानव संसाधन। तो हम लोग उसी को देखेंगे इस यहाँ मानव संसाधन। मानव संसाधन क्या है, देखिए मानव स्वयं एक में एक संसाधन है। मानव को संसाधन उनकी संख्या एवं शारीरिक एवं मानसिक शक्ति बनाती है। शारीरिक एवं मानसिक शक्ति का विकास शिक्षा, तकनीकी, स्वास्थ्य एवं कौशल की सहायता से होता है। इनकी सहायता से ही मनुष्य नई वस्तुएं का निर्माण करने के लायक बनता है। देश के युवाओं में कौशल विकास हेतु प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना दो हज़ार सोलह वर्ष दो हज़ार सोलह ईस्वी में चलाई जा रही थी। जो मानव मानव एक खुद संसाधन है, परंतु मानव संसाधन तभी कहलाता है या तो जब यह मानसिक रूप से शक्तिशाली हो या फिर शारीरिक रूप से शक्तिशाली हो। जैसे कि एक मजदूर है, वह घर बना रहा है तो मानव संसाधन उसको हम कह सकते हैं, जबकि वह बैठा हुआ है, कुछ कर नहीं रहा है, तो वह क्या चीज़ का संसाधन हो गया। मान लीजिए एक पत्थर पड़ा हुआ है, उसका कोई उपयोग ही नहीं हो रहा है, तो उसको संसाधन हम लोग कैसे बोल सकते हैं। वो उन्हीं वस्तुओं को हम संसाधन बोलेंगे जिनका हम उपयोग कर रहे हैं या फिर जिनको हम देख रहे हैं। जैसे कोई भी दृश्य हो गया जिसको हम देख रहे हैं, वह भी संसाधन में ही आएंगे। लेकिन मानव संसाधन तब शक्तिशाली होता है जब वो या तो मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से या फिर बौद्धिक रूप से एकदम स्ट्रोंग हो। उसको जो काम करने का है कौशल आना चाहिए, वह स्वस्थ होना चाहिए, उसको जो है शिक्षित होना चाहिए। तो इन्हीं को देखते हुए युवाओं को कौशल विकास हेतु जो युवा लोग हैं अभी भारत के, उनको उनका कौशल को बढ़ाने के लिए 2016 में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चलाई गई थी। और आगे देखिए संसाधन संरक्षण, हम लोग का है अगला संसाधन संरक्षण। हमारे जीवन में बढ़ती हुई आवश्यकता के कारण संसाधनों का दोहन व्यापक स्तर पर हो रहा है। प्राकृतिक संसाधन कोयला, पेट्रोलियम अधिक उपयोग के कारण समाप्त हो सकता है, अतः संसाधनों का संरक्षण आवश्यक है। समझदारी पूर्वक उपयोग करना और उन्हें नवीकरण के लिए समय देना संसाधन संरक्षण कहलाता है। संरक्षण का यह अर्थ नहीं कि आवश्यकता के रहने पर भी उनका प्रयोग न कर बचाया जाए। संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना सतत पोषणीय विकास कहलाता है। संसाधनों के संरक्षण के अनेक तरीके हैं। प्रत्येक व्यक्ति उपभोग को कम करके वस्तुओं के पुनः चक्रण और पुनः उपयोग के द्वारा संरक्षण में अपना योगदान दे सकता है। तो हम लोग देख रहे हैं संसाधन संरक्षण, हम लोग देख रहे हैं संसाधन संरक्षण मतलब जितने भी संसाधन है हमारे आसपास उनको हम लोग किस तरह से बचा सकते हैं, क्योंकि जो संसाधन है वह सीमित है। अनवीकरणीय संसाधन सीमित है, जबकि नवीकरणीय संसाधन को तो हम लोग पुनः प्राप्त कर सकते हैं। तो हम लोग को जो चाहिए कि जो हम लोग जो अनवीकरणीय संसाधन है उनका जो व्यापक रूप में उपयोग कर रहे हैं, उसका जो दोहन कर रहे हैं उसको कम किया जाए। जैसे अगर आप किसी को किसी के लिए मजदूरी कर रहे हैं तो वह आपका यदि अति अति शोषण करेगा तो आप दोबारा उसके पास जाएंगे नहीं। तो अगर आप उससे प्रेम पूर्वक काम कराएंगे, उसको आराम करने देंगे, उसको सही टाइम पे पैसा देंगे, तो वह दोबारा आने में हिचक नहीं करेगा। ठीक यह भी उसी प्रकार है, यदि आप उसका बचा बचा के प्रयोग करेंगे भविष्य के लिए तो फ़ायदा हुआ है, जबकि आप यदि उसका अत्यधिक दोहन करेंगे तो कल आपको वो मिलेगा ही नहीं। जैसे वो आदमी जिसको आप ज़बरदस्ती ढेर सारा काम करवा रहे हैं करवा रहे हैं तो वह कल आएगा नहीं। ठीक उसी प्रकार संसाधन का यदि हम लोग बहुत ही ज़्यादा उपयोग कर देंगे तो वह ख़त्म हो जाएगा और कल को जो संसाधन है वह मिलेगा ही नहीं। खास करके जो अनवीकरणीय संसाधन है, जैसे कि हो गया कोयला हो गया या फिर पेट्रोल हो गया, तो इन सबको हम लोग समाप्त होने से बचा सकते हैं इनका उपयोग कम करके। साथ ही साथ जो समझदारी पूर्वक संसाधन का यदि हम लोग उपयोग करेंगे तो यह जो होगा हमारे जो पर्यावरण है इसके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। मतलब अब संरक्षण कर रहे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि उसको हम पैसा भी दे रहे हैं और काम भी नहीं करवा रहे हैं। उसको पैसा दीजिए, काम भी करवाइए और संरक्षण भी करिए। ये नहीं कि हाँ साइकिल में ब्रेक मारेंगे तो ब्रेक घिस के ख़त्म हो जाएगा, चप्पल पहन के चलेंगे तो चप्पल घिस के ख़त्म हो जाएगा। चप्पल पहनने के लिए बना है तो उसका उपयोग हम लोग करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि चप्पल को लेकर पूरा ज़मीन में रगड़ रहे हैं, रगड़ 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 के चल रहे हैं। चलने के लिए यूज कीजिए, आराम से ऊपर एक बार पैर रखिए फिर ऊपर उठाइए। कुछ कुछ लोग क्या होते हैं, ज़मीन में ज़मीन से पैर उठाते नहीं, घिसरा के चल रहे हैं सो चल रहे हैं। ठीक वैसा ही कहीं पर गाड़ी में पेट्रोल डाला हुआ है, गाड़ी ऑन है, फिर सामने रेड लाइट है, फिर भी गाड़ी ऑन है, घोए घोए पीछे से धुआं निकल रहा है। तो रेड लाइट जब तक है आप लोग गाड़ी ऑफ कर सकते हैं, कुछ तो पेट्रोल बचेगा और भविष्य में आप उसका ही उपयोग कर सकते हैं, पेट्रोल भी बचेगा और पैसा भी बचेगा साथ में साथ। तो अगर हम लोग जो संसाधन है उसका संतुलन रूप से उपयोग करें, चप्पल पहने परंतु जब ज़मीन से पैर उठा कर चले और हमेशा ज़मीन में घसराते ना चले चप्पल को, तो इस प्रकार से अगर हम संतुलन उपयोग करेंगे जो संसाधन है तो इसको हम लोग बोलेंगे सतत पोषणीय विकास। मतलब कि वस्तु का जो हम संरक्षण भी कर रहे हैं और उपयोग भी कर रहे हैं, और उपयोग करने से हमारा क्या हो रहा है, विकास हो रहा है। तो इसको हम लोग बोलेंगे सतत पोषणीय विकास। और संसाधन के संरक्षण के अनेक तरीके हो सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति उपभोग को कम करके या फिर जो वस्तु है उसको पुनः वापस चक्रण के लिए फैक्ट्री में भेज सकता है या फिर उसी के द्वारा उसका पुनः उपयोग कर सकता है। तो ये जो भी है, जो वस्तुओं के या फिर संसाधनों का संरक्षण है, इसमें इस प्रकार से अपना योगदान दे सकते हैं। आगे देखिए, हमारी पृथ्वी और इस पर निवास करने वाले लोगों का भविष्य पेड़ पौधे और परितंत्र की सुरक्षा और संरक्षण से जुड़ा है। अब हमें यह सुनिश्चित करना हमारा कर्तव्य हो जाता है कि सभी नवीकरणीय संसाधनों के उपयोग सतत पोषणीय है। पृथ्वी पर जीवन की विविधता संरक्षित की जाए, प्राकृतिक पर्यावरण प्राकृतिक पर्यावरणीय तंत्र की हानि को कम से कम किया जाए, संसाधनों का सही ढंग से उपयोग ताकि वर्तमान पीढ़ी अपनी आवश्यकता की पूर्ति तो कर सके, लेकिन भावी पीढ़ी भी आवश्यकताएं की आवश्यकताएं भी पूरी हो सके। सतत विकास की अवधारणा मूल रूप में 1922 ईस्वी में पृथ्वी सम्मेलन में सामने आया। देखिए, फिर देखिए, सतत पोषणीय विकास के कुछ सिद्धांत जिस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। पहला है मानव जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना, दूसरा पृथ्वी की जैव विविधता का संरक्षण करना। तो जो हमारी जो पृथ्वी है जिसमें हम लोग रहते हैं, इसको भविष्य के लिए हम लोग को पेड़ पौधों या फिर जो भी हम लोग का अभी परितंत्र है उसको सुरक्षित रूप से बचाना चाहिए, क्योंकि जो हम लोग का आगे वाला पीढ़ी है, जैसे मेरा बच्चा का बच्चा का बच्चा, उन लोगों को भी जो है पेड़ों के दर्शन हो सके। जैसे आजकल कैसा हो रहा है, अगर आप शहर में रहते होंगे तो आपको कभी-कभी दिख जाता होगा, या कौवा दिख जाता होगा, कबूतर दिख जाता होगा। आपको मोर हो गया, मैना हो गया, गौरैया हो गया, या फिर तोता हो गया, कबूतर, ये सबको देखने के लिए क्या चिड़ियाघर जाना पड़ता है। जबकि पहले जो था, आप लोग गांव में जाइएगा तो सुबह सुबह सब तरफ चिड़िया का चहचहाने का आवाज़ आता है। अभी भी जो होता है वह गांव में चिड़िया का चहचहाने का आवाज़ आता है, लेकिन यह बहुत कम होता है। तो ये परितंत्र है, इसको बचाना चाहिए। पहले हर तरफ पेड़ पौधे दिखते थे, अब शहर जाइएगा तो कोसों कोसों दूर पेड़ पौधे दिखते ही नहीं है। पेड़ पौधे देखना है तो आप लोग को पार्क जाना पड़ेगा। कुछ साल अगर ऐसा ही हाल रहा तो म्यूजियम में पेड़ पौधा को रखना पड़ेगा। हम लोग को म्यूजियम जाके पेड़ पौधा का दर्शन करना पड़ेगा। हाँ, इसको बोलते हैं आम, वरना फिर कुछ पेड़ दिखेगा ही नहीं हमारे आसपास। तो जो नवीकरणीय संसाधन है उनका उपयोग हम सतत पोषणीय आधार पर कर सकते हैं। और पृथ्वी पर जो जीवन की विविधता है, मतलब कहीं पर जैसे जंगल है तो जंगल में सब जानवर है, उसका एक अलग परितंत्र है। और हम लोग जंगल में एक गांव बना लिए तो हम लोग का अलग परितंत्र हो गया। तो जैव का जो भी विविधता है, जैसे कि अगर रेगिस्तान है तो उसमें ऊँट रहते हैं, जैसे बर्फीला प्रदेश है तो भालू रहेंगे, उसमें पेंगुइन रहेंगे। तो ये अलग अलग जैव विविधता है, तो इसको हम लोग को संरक्षण करना चाहिए, तो कि जो वहाँ की जो जलवायु है या फिर वहाँ का जो ज़मीन है उसमें जो है परितंत्र एक निश्चित रूप से चलता रहे, जो भी उनका परितंत्र है। और संसाधनों का सही ढंग से उपयोग करना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि हमारे आने वाले पीढ़ी को भी इस संसाधन का लाभ ले सके। इसका मतलब यह नहीं है कि हम संसाधन का उपयोग ही ना करें, हम भी उपयोग करें, पर अपने आने वाले जो पीढ़ी है उनके लिए भी संसाधनों को बचा कर रखें। और यह जो सतत पोषणीय विकास की जो अवधारणा है, यह 1922 में हुई पृथ्वी सम्मेलन में सामने आया था। देखिए, सतत पोषणीय विकास की कुछ अवधारणा है जिन निम्न है। पहला, मानव जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना। मतलब पहले देखिए, पहले जो मानव है उसको अगर सामान को कहीं एक जगह से दूसरे जगह ले जाना होता है तो वह बैलगाड़ी से ले जाता था। अगर मानिए आपको यहाँ से बैलगाड़ी से सामान लेना है 500 किलोमीटर, तो आपको चलते चलते कम से कम 10 दिन लग जाएगा। वहीं अगर आज को देखिएगा तो 500 किलोमीटर हम लोग 6 घंटा में तय कर सकते हैं गाड़ी से। तो बस मानव जीवन की जो गुणवत्ता है उसको बढ़ाना ये सतत पोषणीय विकास का अवधारणा है। फिर दूसरा है पृथ्वी की जैव विविधता का संरक्षण करना। मतलब अभी बताएं जैसे कि बर्फीला प्रदेश में भालू, पेंगुइन ये सब रहते हैं, रेगिस्तान में ऊँट रहते हैं, और उसमें अलग ऊँट रहते हैं, फिर उसका अलग पेड़ होता है, कंटीले पेड़ होते हैं। जबकि जो बर्फीला प्रदेश होते हैं उनमें पाइन होते हैं तो वो अलग ही पेड़ होता है, जबकि मैदानी भागों में आम, कटहल, जामुन ये सब अलग पेड़ हो जाते हैं। तो ये जो जैव विविधता है इसको भी बचाना बहुत ही ज़रूरी है। फिर अगला देखिए, तीसरा में है प्राकृतिक संसाधनों का सदुपयोग। मतलब जितने भी प्राकृतिक संसाधन है उनका सदुपयोग किया जाए, दुरुपयोग ना किया जाए। जिससे कि हम लोग पानी को अगर नहा रहे हैं तो एक जार में चार बाल्टी पानी से नहा लिए, और अमीर लोग क्या करते हैं, एक ही बाल में एक हज़ार, दो हज़ार, बारह हज़ार ऐसे लीटर स्विमिंग पूल भर देंगे स्विमिंग पूल में पानी और उसी को नहाएंगे, और जब नहा लेंगे तो सब पानी गटर में चल जाएगा। तो जो भी संसाधन है उसका सदुपयोग करो। इतना पानी जब दो बाल्टी पानी में हम लोग नहा सकते हैं तो भर भर के स्विमिंग पूल में नहाने का क्या ज़रूरत है। बस अपना रईसी दिखा रहे हैं, हाँ मेरे पास पैसा है, हम नहा रहे हैं। फिर आगे देखिए, सांस्कृतिक विविधता का संरक्षण करना। मतलब कि यदि आप लोग जंगल में रहते हैं तो आप लोग शिकार करने जाते हैं, अगर आप लोग गांव में रहेंगे और शहर में रहेंगे तो आप लोग नौकरी करने जाएंगे। तो जो भी सांस्कृतिक विविधता है उनका संरक्षण करना, जैसे कि जो जंगली लोग हैं वे लोग बस कमर में पहनेंगे और गांव शहर वाले लोग फुल पैंट शर्ट पैंट पहनेंगे। और जो गांव की संस्कृति है वहाँ पर लोग विभिन्न प्रकार के पूजा धर्म इत्यादि को मानते हैं। तो ये जो सांस्कृतिक विविधता है इनका भी संरक्षण करना चाहिए, नहीं तो कोई बाद में ऐसा होगा कि जैसे आजकल भी अगर कहीं पर सांस्कृतिक कुछ प्रोग्राम हो गया तो स्पेशल दे के बुलाना पड़ता था, जबकि पहले गांव के लोग ही कर लेते थे। वैसे ही आगे जाकर पता नहीं स्पेशल इनके लिए कॉलेज सब खुलेगा और इनका भी पढ़ाई किया जाएगा। तो हम लोग को अभी से ही संरक्षण करना चाहिए, बाद में वैसा हालत नहीं आना चाहिए। फिर है अगला, संसाधनों का पुनः उपयोग। जो भी संसाधन है उसका हम लोग उपयोग कर सकते हैं, जिस जैसे चक्रीय संसाधन का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि लोहा होगा, लोहा को हम लोग चक्रीय संसाधन बोलेंगे। एक बार इसका उपयोग कर लें, यदि कार, जैसे कि कार का उपयोग किए, कार खराब हो गया तो उसको हम लोग रिपेयर कर लिए। अब रिपेयर करने से भी ठीक नहीं हो रहा है तो वो कंपनी में भेज दिया जाता है, फिर कंपनी उसको तोड़ मरोड़ के फिर से उसका पार्ट्स अलग करके फिर उसको पिघला के फिर से नया गाड़ी बनाती है। फिर अगला देखिए, पर्यावरण के प्रति व्यक्तिगत व्यवहार और अभ्यास में परिवर्तन। मतलब पर्यावरण जो है उसको मानव के रूप में ही देखना चाहिए। जैसे कि हम लोग मानव को, जैसे मानव कहीं एक्सीडेंट हो गया तो उसको बचाते हैं, वैसे ही संसाधन जो है हमारे आसपास का जो पर्यावरण है वह भी लंगड़ा है, लूल्हा है, उसको हम लोग को बचाना चाहिए। यदि नहीं बचाएंगे तो वह मर जाएगा और वही लोग नहीं रहेंगे जो हमें जीवन देते हैं। जैसे कि पेड़ ऑक्सीजन देता है, वही नहीं रहेगा तो हम लोग कैसे सांस लेंगे। अभी जो कोरोना में हालत है ऐसा कि हवा में ऑक्सीजन का कमी हो गया है, एक परसेंट केवल कमी हो गया है और इस बीमारी से लोग मरते जा रहे हैं। पहले इक्कीस परसेंट था, अभी जो है बीस परसेंट के आसपास हो जा रहा है। जो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल है वायुमंडल में वो बढ़ रहा है और ऑक्सीजन का घट रहा है। फिर देखिए अगला है, समुदायों को अपने पर्यावरण की देखभाल करने के योग्य बनाना। मतलब आजकल गांव के लोग ऐसे हो रहे हैं कि जंगल जाते हैं, पूरा लकड़ी काट काट के ले आते हैं। उनको शिक्षित करना चाहिए कि सूखे हुए लकड़ी को काट के लाएं, उनका उपयोग करें, क्योंकि अगर आप लोग स्वस्थ पेड़ काटेंगे, हरे भरे पेड़ को काटेंगे तो ऑक्सीजन कहाँ से पाएंगे। यह जो चैप्टर वन है संसाधन, यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। I hope जो वीडियो है आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए हैं तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कमेंट करिए और इस चैनल को HDS tutorial को सब्सक्राइब करिए। Thank you.